तो भाई स्वागत है आप सबको फिर से एक और नए वीडियो में। अब भाई देखो, हम मानते हैं पिछले दो तीन दिनों से Brahmastra का बॉक्स ऑफिस पे रफ्तार थोड़ा धीमी हो गई है, लेकिन थियरी भाई इसके ऊपर थियरी बनना कम नहीं हो रहा है, जिससे पता चल रहा है कि भले ही कुछ भाई लोगों को ये फिल्म पसंद ना आया हो, पर ऐसा तो बहुत लोग है भाई जिन्हें ये मूवी भा गई है, और वो लोग ऐसे ऐसे क्रेजी Fan Theory बना रहे हैं कि आप सुनकर हैरान रह जाओगे कि भाई है ऐसा भी हो सकता है क्या। जैसे कि कोई बोल रहा है शिवा और जुनून दोनों भाई बहन है, कोई बोल रहा है इसमें देव नहीं गुरुजी विलन है, और कोई तो बोल रहा है ये देव को छोड़ो गुरुजी को छोड़ो, हम बतिया रहे हैं और कोई नहीं इसमें ये ईसा ही विलेन है। बताओ, मतलब आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हो लोगों को ये पसंद नहीं आता तो लोग इसके आने वाला सेकंड पार्ट के बारे में बात करते क्या नहीं ना। खैर हम Fan Theory की बात कर रहे थे तो चलो अभी हम उसी पे फोकस करते हैं। हाँ तो भाई ऐसा कुछ Fan Theory अभी चल रहा है जिन सब के बारे में आज हम बात करेंगे। और हाँ, इन सबसे भी ज्यादा SRK के ऊपर बात चल रहा है कि वो Brahmastra का पार्ट टू में दिखेंगे कि नहीं। तो भाई चलो पहले हम उसी के बारे में देखते हैं, बाद में इन सबको निपटा लेंगे। अब आप अगर भूले नहीं हो तो विक्रम नाम का एक मूवी आया था जिसमें हमारा सूर्य भाई साहब का एक छोटा सा कैमियो था रोलेक्स सर नाम से। वो कैमियो ना एकदम पब्लिक को हिला के रख दिया था और लोग विक्रम का स्टोरी से ज्यादा उस कैमियो के बारे में चर्चा कर रहे थे। अभी Brahmastra के साथ बैठे कुछ ऐसा ही चल रहा है। इसमें SRK भाई साहब का बस कुछ ही मिनट का एक कैमियो है जिसे देखकर पब्लिक Brahmastra से ज्यादा उस मोहन भार्गव के बारे में चर्चा करने लगे हैं और सबको जानना है कि Brahmastra Part 2 में SRK की कैरेक्टर वापस आएंगे कि नहीं। तो हाँ भाई अब आप खुश हो जाओ क्योंकि मोहन भार्गव का Brahmastra Part 2 में आना 99% कंफर्म लगता है, क्योंकि आप सबको पता है Brahmastra Part 2 Dev के ऊपर ही ज्यादा फोकस करने वाला है। अब उसके अंदर कौन हीरो कौन विलन होने वाला है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर अगर देव के ऊपर ज्यादा फोकस किया गया तो क्या दिखाएंगे, देव का पास्ट ही ना दिखाएंगे, जहाँ वो अमृता से मिलेगा, प्यार का गीत गाएगा, एक के बाद एक अस्त्र का उस्ताद बनते जाएगा, फिर Brahmastra की तरफ हाथ बढ़ाएगा, है ना। तो ये सब हमें कहाँ देखने मिलेगा, पास्ट में, वो भी वर्तमान से तीस साल पीछे। तो तभी तो मोहन भाई साहब वहाँ होंगे ना भाई, देव, अमृता या अनिस नहीं तो गुरुजी का दोस्त बनकर ही सही। क्योंकि आपने अगर Brahmastra को ध्यान से देखा है तो मोहन भाई साहब एक बार बोलते हैं कि मेरा उम्र हो गया है, मतलब अगर उनका उम्र पचपन से साठ लेकर भी चले तो तीस साल पहले वो पच्चीस या तीस साल का थे, जो टाइम की देव का था। तो अगर वो उसी टाइम में ही Brahmastra में आ गए थे तो वो हमें कंफर्म पार्ट टू में दिखेंगे ही ना भाई। हाँ, पर आप यहाँ ये मत सोच लेना कि SRK को तीस साल का दिखाना है तो किसी और को ले लेंगे, नहीं भाई, डायरेक्टर साहब ऐसा गलती नहीं करेंगे। हाँ मतलब अनिस भाई साहब का तो पता नहीं, पर मोहन का कैरेक्टर तो SRK ही निभाएंगे, क्योंकि हम सब ने इनके यंग रूप को कई बार फिल्मों में देख चुके हैं, तो इसमें क्यों नहीं भाई। हाँ पर इसमें एक परसेंट वाला ये एक प्रॉब्लम है कि स्वदेश में भी इनका नाम मोहन भार्गव ही था और उसमें भी ये एक साइंटिस्ट ही थे। अब जबकि स्वदेश में हमारा डायरेक्टर साहब असिस्टेंट डायरेक्टर के हिसाब से काम कर रहे थे तो उन्होंने शायद ये कैरेक्टर का नाम वहाँ से लिया है और फ्यूचर में इनका जर्नी को स्वदेश से भी शायद कनेक्ट करने वाले हैं, जो कि एक अच्छी बात है। वानरास्त्र का एक एक्स्ट्रा मूवी आ सकता है, पर ऐसे में देव के टाइमलाइन का क्या होगा? जब तक देव Brahmastra के लिए लड़ाई लड़कर गुफा में कैद हो जाएगा तब तक तो ये मोहन भार्गव भाई साहब Brahmastra का नाम भी नहीं सुने होंगे, क्योंकि इनका कहानी दो हज़ार चार से शुरू होती है और देव का लड़ाई आज से तीस साल पहले मतलब 1992 को हुआ था। तो इससे कैसे डायरेक्टर साहब मैनेज करेंगे पता नहीं, पर स्वदेश वाला कांड नहीं हुआ तो Brahmastra Part 2 में साइंटिस्ट मोहन भार्गव का आना पक्का है भैया। वैसे एक और बात किसी ने नोटिस किया क्या, वानर अस्त्र और नंदी अस्त्र अभी कहाँ है? जो लोग छीनकर पहने थे वो लोग तो अभी मारे जा चुके हैं, तो उनके अस्त्र सब Brahmastra का मेंबर लोग कलेक्ट किए कि नहीं? नहीं तो पार्ट थ्री में इन दोनों अस्त्रों का देखना मुश्किल है भैया। खैर अब शिवा और जुनून का भाई बहन वाला थियरी, आपको क्या लगता है ये सच है? क्या पता हो भी सकता है। देखो इसका वजह ये बताया जा रहा है कि जुनून जब भी कोई कांड करती है वो शिवा को दिखाई देता है, इसलिए दोनों जुड़े हुए हैं और भाई बहन भी है, ऐसा बताया जा रहा है। तो अब क्या ये सच है? न, हमें नहीं लगता, क्योंकि देव और अमृता की शादी नहीं हुई थी भाई, तो ये दो बच्चे कहाँ से आ जाएंगे? हाँ चलो हम ये भी मान लेते हैं कि वो दोनों जुड़वा है, तो फिर अमृता जुनून को क्यों छोड़ेगी? वो तो अपने दोनों बेटा बेटी को अपने साथ ही रखेगी ना भाई, इसीलिए हमें ये थियरी के ऊपर ज्यादा दम नहीं दिखता। और हम बात करें अगर शिवा का वो सपने की, तो भाई वो जुनून के लिए नहीं Brahmastra के लिए आती है। ट्रेलर में आपने नहीं सुना क्या कि शिवा Brahmastra का किस्मत की सिकंदर है? हाँ तो इसीलिए Brahmastra से जुड़ी जो भी घटना होती है शिवा को दिखाई देती है, वो ईसा वाला भी, क्योंकि वहाँ भी ईसा Brahmastra का एक टुकड़ा ही लेने गई थी, शंख वाला, याद है ना। अब गुरुजी और ईशा की विलन वाला थियरी, देखो ये थियरी को जरा भी सीरियस मत लेना, हम बस हमारे जैसे फिल्मी भाइयों के एंटरटेनमेंट के लिए ये थियरी बना रहे हैं कि अगर सच में गुरुजी और ईशा विलन होते तो स्टोरी कैसा होता, ठीक है। तो चलो पहले जान लेते हैं कि गुरुजी के ऊपर डाउट किस लिए हो रहा है, क्योंकि वो अपने बारे में ज्यादा कुछ बताए ही नहीं, जिसे देखकर लगता है कि वो कुछ ना कुछ तो छुपा रहे हैं। और वैसे भी हम सबने देखा कि कैसे गुरुजी Brahmastra के लिए शिवा को ब्लैकमेल करने की कोशिश भी कर रहे थे कि तुझे जाना है तो जा, लेकिन एक बात याद रखना कि अगर तू यहाँ से चला जाता है ना तो फिर कभी भी तेरे माँ बाप के बारे में तू जान नहीं पाएगा, अनाथ की तरह रहेगा, अनाथ। अब यहाँ अगर तू रह जाएगा और तेरे पेरेंट्स के बारे में जानने लायक बन जाएगा, मतलब अपना पावर को अच्छे से इस्तेमाल करना सीख जाएगा, तो फिर जरूर मैं तेरे को तेरा माँ बाप का कहानी सुनाएगा। मतलब गुरुजी का ये बात देखकर गुरुजी के ऊपर थोड़ा डाउट हो रहा है, क्योंकि वो बोलते हैं ना Brahmastra के लिए वो कुछ भी करने के लिए तैयार है। और अगर ईसा का देखा जाए तो ईसा भी भाई अपने बारे में ज्यादा कुछ बता नहीं रही, माँ बाप घर दोस्त रिश्तेदार किसी के बारे में कुछ नहीं। अरे ये छोड़ो, शिवा जब ईसा को उसकी सरनेम पूछता है तो भी ये बंदी कुछ नहीं बताती, उल्टा बातों को घुमा के तुम्हारे माँ कहाँ है, तुम्हारे लाइफ में इतना अंधेरा है फिर भी तुम खुश कैसे हो, ये सब पूछती रहती है। जिसे सुनने के बाद आप भी समझोगे कि अरे हाँ यार अमीर बाप का बेटी है, इसके पास माँ बाप के साथ सब कुछ है, पर फिर भी ये खुश नहीं है, इसलिए ऐसा रिएक्शन दे रही है और अपना दुख भरी कहानी के बारे में भी शायद कुछ बताना चाहती है। पर नहीं भाई ना, ये लड़की अपने बारे में कुछ नहीं बताती। हाँ, लेकिन जब शिवा कभी कोई छोटी बात ईसा से छुपा लेता है, जैसे कि उसे कभी आग नहीं जलाता, तो तब ये मैडम भड़क जाती है और बोलती है ये बात मुझे छुपाई क्यों, मतलब हद है यार। खैर इससे छोड़ो और हमें ये बताओ, ये बहन जी ने शिवा के अंदर ऐसा क्या देख लिया है जो ये दो दिन के प्यार में शिवा के लिए कहीं भी जाने के लिए तैयार हो जा रही है। पहले वाराणसी, फिर हिमाचल प्रदेश, फिर शिवा के सामान के लिए मुंबई, मतलब कहीं भी। कहीं ऐसा तो नहीं कि ये शिवा को एड़ा बना के पेड़ा खा रही है, क्योंकि आप ही देखो ना यार, ये लड़की को Brahmastra के बारे में बोलो तो खुश हो जाती है, शिवा के पावर देखने के लिए, मतलब जो भी वो पटाखे वगैरह सीन था वो सबके लिए वो हमेशा आगे रहती है, पर उसके बारे में पूछने लग जाओ तो बातों को घुमा देती है। इसलिए ईसा के ऊपर भी थोड़ा डाउट होता है कि वो कुछ तो छुपा रही है। तो भैया हमने सोचा कि जब इन दोनों के ऊपर डाउट जा ही रहा है तो इन दोनों के ऊपर अलग अलग क्यों, एक ही थियरी में इन दोनों का काम निपटा लेते हैं ना भाई, इसमें स्टोरी थोड़ा इंटरेस्टिंग भी बनेगा, है कि नहीं। तो मतलब भाई अभी इन दोनों को लेकर हमारा थियरी ये है कि अगर डायरेक्टर साहब ने सच में ऐसा कुछ सोचा होगा तो शायद कुछ ऐसा हो सकता है। और स्टोरी के अंदर Brahmastra देव को नहीं गुरुजी को चाहिए होता है, पर इनके पास तो इतना ज्यादा पावर है नहीं कि ये Brahmastra से लड़कर Brahmastra को हासिल कर पाए, इसलिए वो देव का यूज करते हैं Brahmastra को हासिल करने के लिए। पर ऐसा हो नहीं पाता क्योंकि देव Brahmastra के सारे बड़े बड़े गुरु महागुरु अस्त्रधारियों को तो हरा देते हैं पर अमृता को नहीं, क्योंकि इसका जवाब अपना Brahmastra का क्लाइमैक्स में देखा होगा, जब शिवा के पास अग्नि अस्त्र होते हुए भी जलास्त्र के सामने घुटने टेक देता है। मतलब समझ रहे हो, ये हमें पहले से हिंट दे रहे थे कि कैसे अमृता ने देव का सामना किया होगा। खैर अब कांड कुछ ऐसा होता है कि क्या होता है पता नहीं, गुरु के जैसे हमें भी इतना ही पता है कि वहाँ लड़ाई होता है, Brahmastra का तीन टुकड़ा होता है, जिनमें से दो टुकड़ा गुरुजी के पास भी आता है और सब समझते हैं कि देव और अमृता मारे गए। तो अब गुरुजी का सपना सपना बन के रह जाता है और उनका वो Brahmastra को हासिल करने वाला शैतानी राज भी। खैर अब जबकि गुरुजी को Brahmastra का तीसरा टुकड़ा नहीं मिलता तो वो थोड़ा निराश हो जाते हैं, लेकिन फिर भी गुरुजी दुखी नहीं होते, क्योंकि पहले जो सम्मान उन्हें नहीं मिलता था अब वो उन्हें मिलने लगा था, क्योंकि जितने भी बड़े बड़े अस्त्रधारी Brahmastra थे देव उन सबका गेम बजा दिया था, इसलिए सब अब गुरुजी की सुनने लगे और ये खुश हो गए। और अब जबकि यही Brahmastra का करता धरता है तो ये वो दो Brahmastra का टुकड़ा अनिस और मोहन को दे देते हैं, ताकि वो लोग भी इन्हें भरोसा करे और ये चाहे तो जब चाहे तब उनसे वो टुकड़ा ले आ पाए। मतलब वो तीसरा टुकड़ा मिलने के बाद फिर कुछ साल बीत गए, पर उन सब सालों में गुरुजी ने Brahmastra का तीसरा टुकड़ा को ढूंढना बंद नहीं किए। और ऐसे ही टाइम जाते जाते उन्हें पता चल जाता है कि देव और अमृता का एक बेटा भी है, पर अभी अमृता नहीं है। तो गुरुजी ने सोचा कि Brahmastra का तीसरा टुकड़ा के बारे में कुछ तो शिवा के पास जरूर होगा जो उसका माँ उसके लिए छोड़ गई होगी, इसलिए गुरुजी ईशा को शिवा के पास भेजते हैं और शिवा के साथ टूरू लोभ वाला नाटक करने का आदेश देते हैं। अब यहाँ गुरुजी के हिसाब से सब कुछ ठीक चल ही रहा होता है कि जुनून दीदी बीच में आकर डिस्टर्ब करती है। तो अब ऐसे में गुरुजी के पास शिवा के वजह से Brahmastra का तीसरा टुकड़ा तो आ जाता है, पर Brahmastra का पहला टुकड़ा जुनून मोहन से ले जाती है और फिर से गुरुजी के पास सिर्फ दो ही टुकड़े रहते हैं पहले के जैसे। लेकिन कोई बात नहीं, वो पहला टुकड़ा भी खुद ब खुद चल के गुरुजी के पास आ जाता है और फाइनली गुरुजी का सपना सच होने को होता है कि उधर देव भाई साहब मुक्त हो जाते हैं और इन लोगों के सामने प्रकट हो जाते हैं। क्या आपने नोटिस किया अभी Brahmastra का सेकंड पार्ट स्टार्ट हो चुका है? हाँ, तो यहाँ गुरुजी देव को देखते ही शिवा को Brahmastra मांगने लगते हैं, पर उससे पहले देव उनके ऊपर अटैक कर देता है और शिवा से भी Brahmastra को छीनने की कोशिश करता है। एक शानदार फाइट होता है जिसके बीच देव को पता चलता है कि शिवा ही उसका बेटा है और जिसके बाद देव असली कहानी शिवा को सुनाता है कि असल में क्या हुआ था। और यहाँ पे हमें देव और अमृता की लव स्टोरी, देव की गुरुजी के बातों में फंसना सब देखने मिलता है। और जब तक देव अपना कहानी खत्म करता तब तक गुरुजी होश में आ जाते हैं और देव को मार देते हैं। अब यहाँ पर देव भाई साहब का कवच अस्त्र एक्टिव नहीं होता तो वो मारे जाते हैं। और तीसरा यानी Brahmastra का फाइनल पार्ट में हमें गुरुजी वर्सेस शिवा देखने मिल सकता है, जहाँ पर शिवा को ईशा का सच्चाई पता चलेगा पर ईशा बदल चुकी होगी, क्योंकि शिवा ने ईशा के लिए अपना जान भी दांव पर लगा दिया था। तो हाँ, मतलब सुनने में तो ये थियरी भी थोड़ा बहुत इंटरेस्टिंग लग रही है, पर ऐसा कुछ शायद होगा नहीं, क्योंकि इसके ऊपर बहुत सारे सवाल उठेंगे यार। देखो जैसे कि गुरुजी ही विलन क्यों होंगे, अगर वो विलन है भी तो वो वैसे भी अभी बहुत कुछ कर सकते थे, क्योंकि Brahmastra नासे पर उनके पास और भी ऐसे बहुत सारे अस्त्र थे जिससे कि वो बहुत कुछ कर सकते थे। शिवा को उसके पावर को जागृत करने के लिए क्यों बोलते बताओ, देव का सामना करने के लिए? पर देव जिंदा है भी कि नहीं इसके बारे में तो गुरुजी जानते भी नहीं थे। और वैसे भी डायरेक्टर Ayan Mukerji साहब बना रहे हैं वो भी एक ऐसी टॉपिक पर, तो वो एक गुरुजी को ऐसे विलन बनाने के बारे में शायद सोचेंगे नहीं। हाँ मतलब हो सकता है पीछे गुरुजी से कोई गलती हो गई हो और उसी के वजह से देव भड़क भी गया हो, पर Brahmastra का लाला शायद गुरुजी को नहीं होना चाहिए, इसलिए हमें लगता है ये थियरी जैसा कुछ भी नहीं होगा। हाँ, पर ईसा के बारे में कुछ बता नहीं सकते और ना ही इनके ऊपर भरोसा किया जा सकता है। ये मोहतरमा अभी भी हमें एक बहरूपिया ही लगती है, पर अगर डायरेक्टर साहब ऐसे खेल नहीं खेले होंगे तो फिर बाकी भगवान ही जाने। तो भाई अब बस ये था कुछ थियरी जिसके बारे में क्या आजकल बातें किया जा रहा है, पर आपको इन सब के बारे में क्या कहना है आप हमें comment करके बताओ, ठीक है। वीडियो भी काफी लंबी हो चुकी है तो अब हम इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो।